तो मुवी के स्टाट में हमें आसे तक्रीबन की सो सौल पहले का सीन दिखाया जाता है जब बाशाअ एकड्राएस को मारने के लिए उसके पीछे जा रहा होता है और जिस पहाड यानिके मौंटेन में वो ड्राइगन को मारने के लिए जाता है, वो अंदर से बिलकुल होलो होती है, जिसमें रसी के जरीए नीचे उतरना होता है, यहाँ पे उतरने के बाद बाशा को कुछ बहुत ही खास चीज नज़राती है, जिसे वो मार तो देता है, ल इस वकर पूरी तुरह से कहत बढ़ चुका है, यहाँ पर बारिश नहीं हुई और इनके पास गोल्ड भी नहीं है, और यहाँ पर खाने पीने की चीज़ें भी बहुत ही कम हैं, और यहाँ पर हमें लोडी और उसकी चोटी बैन फिलोडा को दिखाया जाता है, जो के काम कर लोडी लकड़ियां काट रही होती है, और उसकी चोटी बैन लकड़ियां कठी कर रही होती है, यहाँ पर महिनत करने की वज़जा से काफी सवाँ है, और तभी नहीं नोर्थ की तरफ कोई शक्स आता हूने से आता है, तो दोनों बैने सूचने लगती है, कि हमारे लागे क कि तरफ इस वक्त कोन आरा है और वो तर जस्स में उसका पीछा करने लगती है लेकिन वो तो उनके महल की तरफ जा रहा होता है यह एक लेडी होती है जो के एक पिंस की तरफ से शादी का पेगाम एलोडी के लिए एलोडी के फादर यानि इस राज़े के बाश्या किंग है राजय है और वो काफी अमीर है तो तुम्हें परिशान होने की बिल्कुल कोई जरूवत नहीं है और देखो हमें इसकी बहुत ज़्यादा जरूवत है हमारे स्टॉर्स बिल्कुल खाली हो चुके हैं तुम्हें मेरी मदद करनी चाहिए मुझे अपनी रियास्त में अप प्रफी ज्यादा द्यार लगती है और जब्के लोक्स मंदग के रास्ते से इस राज़े के क्लीप पहुंचता है तो उन्हें यहां पर ड्राइगन्स की बनिवे मूर्द जाना जराती है जिनके मूं में आग जले रही होती है जिसका मतलब था कि यहां पर याँ इस लेकिन फ्लोरा की stepmother उसे interrupt करती है और कहती है कि हमें ऐसा दिखाना चाहिए यह ऐसा लगना चाहिए इन लोगों को जैसे हम यहां से ही भी लोग करते हैं और हम भी बहुत अच्छे लोग हैं फ्लोरा और उसकी stepmother तो यह महल इतना हथा पसंद होते है यह लोग इतने जदबसंद अते हैं वह यह सूशिए लगता है कि शायद हम भी लगी के साथ यहां पर ही रहेंगे यानि यह लोग यहां से जाना ही नहीं जाते हैं लगी जब अपने रूम से बाहर दगती है तो उसे यहां पर एक और गर ले से राती है और इस वक्त इसका सब लोग वेड कर रहे होते हैं रात होती है तो हम देखते हैं कि ये महल बिल्कली ही उच्छ जिटान के करीब बनाया गया है जहां पर वो ड्रैगन रहा करती थी लेकिन ये तो कई सो साल पहले की बात थी अब नेक्स सीन में हम देखते हैं कि एलेडी और बेस हैंवी को एक दुसरे से इंटर्डियूस कर वाया जाता है और ये दोनों आपस में काफी कम्सोरेबल हो जाते हैं हैंवी तो बहुत ही अच्छा है और वो एलेडी को काफी अच्छा लगता है और वो एलेडी से कहती है इस महल में इस जगा पर ज़रूर कुछ ना कुछ कर पड़ है लेकिन एलेडी को तो ये जगा बहुत ही पसंद आ रही है और बिंस भी बहुत अच्छा है तो वो अपनी मदर से कहती है कि वो बिल्कुल कमफेडेबल है उसे कोई मसला नहीं है अब हम पहुँचते है मेरिश सर्मिनी पर जो होती है एक चर्श में मेरिश सर्मिनी के बाद काफी अची तरह से एलेडी अपने घरवालों से मिलकर हैंडी के साथ उसके महल की तरफ बढ़ती है लेकिन ये क्या हैंडी तो उसे उस पहार की तरफ ले जाता है एलेडी के पुछने पर वो बताता है कि तुम्ही मेंने बताया दाना कि हमारे पुर्ख होगी तरफ से यहां पर कुछ रसुमात की जाती है जो कई सो साल से सिलती आ रही है तो कुछ नहीं बस कुछ देर की रसुमात होंगी और फिर हम बापीस आ जाएंगे एलेडी जब यहां पर पहुंचते है तो देखती है कि सब लोग उने अपने चेहरे गॉल्डन करर के माज से ठक्यके होते है एलेडी तो गबरा रही होती है लेकिन हेंरी जो काफी अचा है वो उसे हर पार शांत कर देता है हेंरी की मॉम यनी कुईन इसाबल एलेडी को अपनी इस रसुमात की स्टोरी सुनाने लगती है कि हम ऐसा क्यों करते हैं बहुत सी जनरेशन से यह हमारा टास्क है यह मारी ड्यूटी है अपने लगां को परटेक्ट करने के लिए तो आज तुम उन सबी लड़कियों की लाइन को जोईन परोगे जिन्होंने हमारे इस राजेतों बचाने के लिए मदद की है और कुईन इसा पर एरोडी की है देली पर एक कौईन लगती है इस पर एक तरफ तुम हेड बना होता है लेकिन दूसी करफ ड्रेगन बना होता है हमारे पुल्खों ने जब इस लैंड पर रहना शुरू किया तो उन्हें पता चला कि वो अकेले यहां पर नहीं रहते थे कोई और भी यहां पर रहता था ने नसल अपनी काइन का आखरी बीस्ट था तो किरेचर ने अपनी इस जगा को छोड़ा और हमारी लैंड पर कहर बसाना शुरू कर दिया तो बाशा ने अपने सोर्जर्स को कठा किया और बीस्ट से बदला लेने का फैसला किया लेकिन बाशा का स्टील याई तलवारें बीस्ट के लिए कोई मैच नहीं था और हर शक्स मारा गया तो उस बीस्ट ने बाशा के सामने एक शर्ट रखी इस लैंड को फ्री चोड़ने के लिए कि वो अपनी हर नसल से अपनी तीन बेटियों को कुरुबान करेगा तो ये उस मॉंस्टर की तरफ से बाशा के लिए एक टॉर्चर था तो हमेशा से ऐसा चलता आ रहा है कि तीन प्रिंसेस बीस्ट को दी जाती है और हमारा किंडम, हमारा वाजे, हमारी ट्रासत में फूज रहती है और तभी कुईन इसाबेल एलेडी के हाथ पर कट लगाती है और प्रेंस हैंडरी के हाथ पर भी एक कट लगाया जाता है और दोनों के खून यानि ब्लड आपस में मिक्स कर दिये जाते हैं और बस इतनी सी सर्मेनी थी, काफी अची सर्मेनी थी एलेडी तो बहुत कंफरडेबल है, फिस हैंडरी भी बहुत अच्छा है और ये लोग वापिस जाने लगते हैं अब हैंडरी एलेडी से कहता है कि मैं तुम्हें अपनी गोद में उठाना चाता हूँ इस ब्रीच को कॉस करने के लिए और इसे कहता है कि अपनी आँखे बंगर लेकिन जैसे ही वो ब्रीच के सेंटर में पुँच ता है तो वो एलेडी को एक ही जटके में ब्रीच से नीचे भाइंग देता है कई फुट नीचे गिरने के बाद L.A.D. को काफी चोट लगी है और जब उसे होश आता है तो तब उसे बता जलता है कि मैं ही सेक्रिफाइस थी मुझे ही सेक्रिफाइस किया गया है मेरी ही कुर्बानी थी और मेरी ही कुर्बानी दी गई है तो ये समान, ये जेवर, ये सोने की चीज़े हैं ये नेकलिस तो यहाँ पर पड़े हैं ये मेरे नहीं हैं मुझसे पहले पता नहीं कितनी पेंसर स्कुर्बान की जा चुकी है अब L.A.D. मदद के लिए चिलाती है वो बताना चाहती है कि मैं जिन्दा हूँ मेरी मदद की जाएं और उसकी आवाज सुनकर दोस्तो ड्रेगन अपनी आँखे कोलती है अब L.A.D. को इस वार में किसी एक जगा से एक बर्ड के पर पड़ाने की फ्रफरेंग की आवाज आती है तो L.A.D. उस तरफ चलने लगती है वो देखना चाहती है कि यहाँ पर क्या है यह एक बर्ड होती है जिस पर आग लगी होती है और वो आग से बचने की कोशिश कर रही होती है L.A.D. जो कि काफी काईन है काफी अच्छी निचर की है वो उस बर्ड की आग बचाती है उस बर मेटी डालकर उसे आग से निचात देती है लेकिन वो बर्ड फिर भी मर जाती है अब L.A.D. उसे पूछने लगती है कि तुम्ही क्या हुआ तुम्हारा की हल किसने कर दिया है तुम्ही बहुत ज़्यादा बर्ड सुकार के एक हिस्से से उस जगा पर दाखिल होती है जिन पर आग लगी होती है और वो जमीन पर किर के तरफने लगती है लेडी जो कि इन बर्ड को देखकर इंदी तकलीव में सूस कर सती है और वो काफी ज़्यादा सैड है और वो सैडनेस में कहती है कि मीच फ्रेंट मदर और तभी उसे बारी पर किसी मॉंस्टर की आवाज आती है मदर और एलेडी को वो मॉंस्टर पहली बार दिखाई देता है एलेडी उसे देखकर भागने लगती है और वो एक पिरण के पिछे चुप जाती है तभी ड्रेगन उसे पुछती है कि तुम्हारा नाम क्या है अपना नाम बताओ चोटे प्रिंदे एलोडी मेरा नाम एलोडी है और तुम क्या चाते हो ड्रेगन जवाब देती है कि वो ही जिसका वादा किया गया था एलोडी को सारी बाद समझा चुकी है अपने जगा लगा था अपने मुन से आग निकालने लगती है एलोडी को मारने के लिए यानि रोडारे की गर्ल गो मारने के लिए और LED उस fire से बच कर दूर बागने लगती है LED भागते वे ज़े जगा पर जाती है वो वहाँ पर उस लड़की को भी देखती है जिसका सबी लग वेट कर रहे थे पूरी तरह से जल चुकी थी लेकिन भागते वे LED की लेग भी जल जाती है और वो एक गार के चोटे से हिसे में चली जाती है लेकिन वो दर से कहराने लगती है और तबी ड्रेगन उससे पूछती है क्या मैंने तुम्हें हर्ड किया है लेकिन वो कोई जवाब नहीं देती इस पर ड्रेगन उसे कहती है कि बहुत जबरदस, बहुत समझदार और लेडी पानी बिरने के लिए जड़ने के निचे जाती है जिसका पानी जमा हुआ हुआ होता है लेकिन जैसे ही वो पानी लिए होती है तो एकदम से पानी पीखल उस्का नम विक्टॉरिया होता है उसने वहां पर एक मैक बनाय हुता है जो Medien फूर पहाड़ के नीचे है जितनी गूफ़ा है जा करने का मास्टर प्लैन होता इसे और वो फालो करती है, जो विक्टोरिया ने बनाया होता है, जहांपर एक कृテिल्ट वाली ज़गा से गुज़र के हैं, अगर तरफ जाया जाए तो सन बनाता है, वो LED ऐसही करती है, उन क्रिस्टल्स वाली जगा पर eken जरी जाती है, जो के बगार सामने नजर आ रहा होता है यानि उसके चेरे पर लाइट पढ़ रही होती है और वो बगैर कुछ सोचे समझे उसकी तरफ बढ़ने लगती है लेकिन जैसे ही वो इस गुफा के बिल्कुल एंड पर पहुंचती है तो नीचे गिरने लगती है और वो संबल कर देखती है तो वो अभी भी जमीन से कई फुट उंची होती है और तभी उसे गुफा की तरफ आते वी कुछ लोग नजर आते हैं जिने वो हेल्प के लिए चिलाने लगती है लेकिन अभी वो इसे सुन पाते है इससे पहले ड्रेगन उसे पकड़ने के लिए इस कुफा के उपनिंग हिसे पर आ जाती है और बस वो उसे मारने ही वारी होती है आग से के लेडी देखती है के विक्टोरिया जो यहां पर आई थी वो भी यहां पर चलके मर चुकी है और अब यहां से भागने का कोई रास्ता नहीं क्योंकि वो इतनी स्पीड में इन क्रिस्टल से नीचे नहीं उतर सकती तो वो बस मौत का इंतजार करने लिए और तभी कुफा के सेंटर में से ड्रेगन को किसी की आवाज आती है जो कि एलेडी को पकार रहा होता है तो यहां क्यों आए हो अपनी बेटी के लिए आए हो तो उसे आवाज दो जिसपर किंग को बता चले जाता है कि एलेडी अभी जिन्दा है तो किंग बाइफोर्ड एलेडी से कहने लिए कि एलेडी मुस्से गलती होई है मैं शर्मीन माओ तुम प्लीज बाहर मत आना मैंने तुम्हारे जिन्दगी के बदले अपनी लैंड का सोधा किया था और मैं बहुत जादा सोना लेकर अपनी लैंड में चला गया था लेकिन फिर मुझे बता चला कि तुम मेरी जिन्दगी की सबसे कीमती चीज़ थी तुम्हे लेने के लिए तो यह सुनकर ड्रैगन किंग बाइफोर्ड को भी मार देती है और तभी उसे करीब से एलेडी की आवाज आती है उसे देखने के लिए उस तरफ जाने ही लगती है के एक और आवाज सुन पर वो डिस्ट्रक्ट हो जाती है और ड्रैगन उड़कर उस तरफ चले जाती है और तभी एलेडी किंग बाइफोर्ड के पास आती है जिस पर वो अपनी आखरी सासों में एलेडी को बताते है तुम रॉप से क्लाइम करके बाहर जा सकती हो और यहां से बाहर जाने का कोई और रास्ता नहीं जाती है और फिर अपनी बहीं को बचाने के लिए जो के बेहश होती है और वहां पे वो क्या जएग्स होते है जिसमें त्री ड्राइगन बेबीज मरे हुए होते हैं यह अपने से गरीब प्रिंसेस को अपना खून लगाकर नीचे पहनते हैं और उस बड़ की खुश्भू से ड्राइगन के समझती है कि यह ही रोयल लोग हैं और इस तरह से कई लड़कियां क्योंके प्रिंसेस नहीं थी वह आरी जा चुकी है और अब L.A.D. के फैसला करती है कि बागबे की बजाए वो ड्रेगन को ये हकीकत बताएगी क्योंकि वो खुद अब बहुत जादा पेंसेहनवी से नफ़त करती है इसलिए वो ड्रेगन को सारी बात सच सच बताना चाहती है इसलिए वो भागती नहीं है बलकि ड्रेगन का सामना करती है और ड्रेगन को सारी बात बताना चाहती है लेकिन ड्रेगन जब वापिस आती है तो वो L.A.D. को पुकारती है और L.A.D. उसके सामने जाकर उसे सारी बात बताती है लेकिन वो L.A.D. की बात नहीं मानती और इनमें काफी लड़ाई होती है क्योंकि L.A.D. काफी सबज़दार है और वो एक ऐसे राजिये से है जहांपर वो काफी मेहनत करती थी इसलिए वो ड्रेगन को उसे की फायर से जखमी कर देती है और ड्रागन अमेनी ही वाली होती है कि यह है वो कड जिससे वो हमें खून लगाते है और तुमने आज तक अपना बदला लिया ही नहीं है तुमने कई इनोसेंट प्रिंसेस को मार दिया जो कि इस रोयल फैमली की थी ही नहीं तो मैं चाती हूँ कि तुम अपना बदला लो और मैं इस लड़ाई को यहां पर खत्म करती हूँ और वो उन चोटे से इनसक्स को पानी में से उठाती है और ड्रागन के उपर रख देती है और यहां पर सी इनसक्ट हो जाता है नक्सीन में हम देखते हैं कि प्रिंस हैन्री जो के फिर से एक और मैर्विश कर रही होते है तब ही एलेडी चलती हुई बड़े अराम से उस शादी में शामिल होती है और उनसे कहती है क्या यह तीसरी बेटी है जिसे आप नीचे भैंकेंगे और एलेडी वहाँ से सही सिनामत बाहर निकल जाती है और नक्सीन में हम देखते हैं कि अब वो ड्रागन एलेडी के साथ ही रहती है और दोस्तों यहाँ पर हमारे मुवी की स्टोडी खत्म हो जाती है